Welcome to Shrivastav classes. तो भाई बहुत सारे बच्चे जो करंटली फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के भाई एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो भाई उनके मन में ये डाउट आ रहा है कि अगर हमारा कोई फोर्थ या सिक्स सेमेस्टर का एग्ज़ाम छूट जाता है या हमारी भाई फोर्थ या सिक्स सेमेस्टर के पेपर में बैक आ जाती है, यानी कि हम फेल हो जाते हैं, तो भाई उसका एग्ज़ाम वगैरह जो है वो कब होगा, उसका प्रोसीजर क्या होगा, क्या हमें कोई सेकेंड फ़ेज़ एग्ज़ाम की अपॉर्चुनिटी मिलेगी? टेंशन मत लो भाई, क्लियर करता हूँ। देखो भाई, अगर आप लोगों का फोर्थ या सिक्स सेमेस्टर का कोई भी एग्ज़ाम अगर छूट जाता है, इस बार जो भी बच्चे एग्ज़ाम्स दे रहे हैं फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के, या आप लोग का रिज़ल्ट आने के बाद किसी सब्जेक्ट में बैक लग जाती है, तो उसका एग्ज़ाम भाई आप लोगों का जो होगा वो होगा मई जून 2024 में जाकर। अब आप बोलोगे ये तो पूरा एक साल हमारा बेकार हो जाएगा, तो हाँ भाई पूरा एक साल आप लोगों को जो है वेट करना पड़ेगा। वो इसलिए क्योंकि भाई एस की तरफ से कोई भी आप लोगों को जो है सेकंड फ़ेज़ की अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाएगी। अब मैं इतनी श्योरिटी से इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सेकंड फ़ेज़ भाई उसी कंडीशन में देता है एस जब एस की कुछ गलती हो रही है या एस की तरफ से कुछ मिस्टेक्स हो रही है, कुछ कमी रह गई हो एग्जाम्स वगैरह से रिलेटेड, तभी एस जो है सेकेंड फ़ेज़ की अपॉर्चुनिटी देता है। अदरवाइज़ जो है कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं चाहेगी सेकेंड फ़ेज़ एग्जाम की अपॉर्चुनिटी देना। तो इस वजह से एस वाले भी भाई कोई भी सेकंड फ़ेज़ की अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे आप लोगों को। आप लोगों को पूरा वेट ही करना पड़ेगा। 2024 में जब मई जून दोबारा से आप लोगों का फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर होगा दोबारा से, तभी आप लोग जो है ये पेपर दे पाओगे, चाहे आपकी बैक आ जाए या आपका कोई भी एग्ज़ाम छूट जाए। अब ऐसे में भाई बहुत से बच्चे यही पूछते हैं कि भाई रिज़ल्ट वगैरह जो है, जो हम एग्ज़ाम दे रहे हैं इसका कब तक आ जाएगा। तो रिज़ल्ट भाई यूजुअली आप सबको पता है कि रिज़ल्ट जो है वो दो से तीन महीने में ही आता है। सिक्स सेमेस्टर वाले बच्चों का हो सकता है जल्दी आ जाए एक से डेढ़ महीने में ही, क्योंकि सिक्स सेमेस्टर वालों को भाई पीजी वगैरह करनी होती है तो उनका रिज़ल्ट आपका फोर्थ सेमेस्टर के कंपैरिजन में जल्दी ही आने वाला है। बाकी फोर्थ सेमेस्टर का तो भाई आप लोग दो से तीन महीने तक रिजल्ट जो है उसे भूल जाइएगा। बाकी फर्दर जो भी ऑफिशियल अपडेट्स होंगी आप लोगों को इन्फॉर्म ज़रूर कराऊँगा। फिलहाल के लिए भाई यही आप लोगों को अपडेट देना था, यही क्लियर करना था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।